सपद संघातेर मोध्धी शोनीबार ममोता बंधुपाथायर विरुध्धे मान्हानेर मामलार हुशियारी दिये छिलें केंद्रियो अर्थमोंत्री संगे दैखा करार पर बांगलार बेहाल अर्थुनेतीर उफिजोके शेद पत्रो प्रकाषेर दाबीयो तुले छिलें मोतीरिक्त बै ओ जनोगने टाका आत्तो शाती त्रिनुमल शर्कारे बोईशिष्ट बोले जहालो आक्रबन शानिये छे राजभाबुर तादेर तरोग थेके एई दाभियो करा हुए छे राजजोके अर्थनोईतीक अंधोकोपे परिनतो करा छे बर्थोबान शर्कार West Bengal is facing a financial breakdown. It is very disturbing, shocking, shattering to see that as a responsible governor, I upon the authority vested in the governor, I have asked for an emergency cabinet meeting to discuss this issue and also issue a white paper of the finances of the state. राज्योपाल जोदी बांगलार अभिवाबोखन, तावले राज्योपाले केंद्रेल मंत्रीर काचे किया बलाऊचित बांगलार टाकाटा देवार जन्नो अर्थो मंत्रीर काचे तो बांगलार जोदी तिनी राज्यो पाल होबेन, बांगलार अधिकार निये तो अर्थमंत्रिके बलाउची, तार बदोले जोदी तिनी अन्नो कीचु बले थाकेन, ताले बांगलार अभिवाबोग जोदी बांगलार विश्चास गातोके भुमिका पालों कोडे थाकेन, त राज्योपाल कल दन्हीं दन्हीं च्वलेता, लायजयू दन्हीं पर भीडिटों, फसकती। तेर शंभ्रम हानीर अभी चोगे राज्जुपाल के लागातार निशाना कोरे चोले चे फ्रिनमुल ओना राध्भबने क्यानों सवाई जाबे राध्भबने जा किट्टी केरें करी चोल चे ताहते मेरा जेदे भॉय पाथ चा Mamadha Banaji has crossed all the limits. I will file a defamation case against the individual Mamadha Banaji. As a chief minister, I gave her all regards and respect, but she feels that she can bully anybody and cast aspersions on my character. My character is not to be negotiated by an individual like Mamadha Banaji. Let I think of her own character. I don't want to comment on that. But any amount of assassination on myself perspective will not be tolerated. राज्जु पालो दिल्ली ते कोखनो जग्दिप धन्कर, कोखनो केंजियो आइन मंत्री, कोखनो अर्थमंत्री संगे दैखा कोरे त्रिनमुल शर्कारेर विरुद्धे कोमुर बेंधेल और आईये नेमे छेन. रुमा पाल्प और अरित्रिक भटा चार्चेर रिपोर्ट, ABP आनोंदो कुलकाता.